हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope दोस्तों कि आप लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। और दोस्तों मैं रोज़ की तरह आप सभी के लिए कुछ ऐसे टिप एंड ट्रिप लेके आ चुकी हूँ। तो चलिए दोस्तों टिप्स को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, creative woman में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों होता क्या है कि जब भी हम आलू को ले आते हैं, लेकिन क्या होता है ना कि आलू जब हम लेते हैं तो भैया लोग बोलते हैं कि ये आलू मीठा नहीं है, लेकिन जब हम घर में सब्जी वगैरह में डालते हैं जब भी हमें पता चलता है कि आलू मीठा है। कभी दोस्तों हमारे साथ ऐसा हो ही जाता है धोखे से। तो दोस्तों क्या करना है, आलू को छील लेना है, उसको काट लेना है और इसमें नमक मिला देना है। एक चम्मच का चौथाई हिस्सा नमक मिला देना है। मिला के इसको आप 2 से 3 घंटे रख दीजिए। जितना भी आलू का मीठापन है अच्छी तरीके से ये नमक अब्जॉर्ब कर लेगा और इसको अच्छी तरीके से धुल के आप सब्जी में इस्तेमाल करेंगे, देखेंगे मीठापन ख़त्म हो चुका है। अब देखिए नाखून कटर जब दोस्तों हम ले आते हैं नया, तो इसमें एक चैन सी लगी रहती है। चैन सी लगी रहती है तो क्या करते हैं हम नाखून कटर को इसको हैंग कर देते हैं। ये जो चैन लगा हुआ रहता है नाखून कटर को हैंग कर देते हैं। लेकिन दोस्तों होता क्या है, अब इस तरीके से हम चैन टूट चुका है, लेकिन अब जब हमें इसको रखना है कहीं, तो अब देखा होगा आपने कि हमारा नाखून कटर कहीं हैंग नहीं हो पाता है और ये नाखून कटर खोने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो दोस्तों अब नाखून कटर ये हमारा खोए ना। अब देखिए जब हम कपड़े वगैरह लाते हैं, न्यू कपड़े मॉल वगैरह से लाते हैं, तो आपने देखा होगा कि इस तरीके का कपड़े में टैग आता है। तो दोस्तों ये जो टैग होता है ना, तो इसको बिल्कुल भी नहीं फेंकेगा। ये जो टैग होता है ये हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं। अब देखिए मैंने ये जो नैन कटर होता है इसके अंदर डाल के, अब ये लॉक वाले होते हैं, ये काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी कंफर्टेबल भी होते हैं। इसको आप कहीं और भी चीज़ों में आप हैंग करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे दिमाग में आया, ये कपड़ा आया हुआ था और इसका जो टैग है ये मैंने नैन कटर में डाल दिया। अब आप देखेंगे कि ये नैन कटर हमारा कहीं गुम नहीं होने वाला है। अब इसको हम कहीं भी हैंग कर देंगे, जब भी चाहेंगे ये हमारा मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों शीशा तो हम सभी के घर में होता है, जैसे कि वॉश बेसिन का शीशा हो गया, ड्रेसिंग टेबल का शीशा हो गया, या कार वगैरह का शीशा हो गया, किसी भी चीज़ के शीशे होते हैं ना, जब गंदा रहता है तो इसको क्लीन करना बहुत मुश्किल होता है। अब देखिए क्लीन करना बहुत ही मुश्किल होता है। मैं आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा रील बताने वाली हूँ कि इस तरीके से जो परफ्यूम होता है, हल्का सा परफ्यूम को स्प्रे कीजिए। अब आपको ले लेना है टिश्यू पेपर। टिश्यू पेपर नहीं है तो आप पेपर भी ले सकते हैं, लेकिन कपड़ा नहीं लेना है। इस तरीके से बहुत इजीली तरीके से जब आप इसको रफ करेंगे तो आप देखेंगे जितना भी शीशा की गंदगी रहेगी ना, अब बहुत इजीली तरीके से साफ़ हो जाता है। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये शीशे के ऊपर कितना ये लाल लाल था, मुझे भी नहीं पता चल रहा था, लेकिन जब मैंने स्प्रे डाल के इसको जब साफ़ करा है ना, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है मुझे। मुझे यकीन नहीं हो रहा था। मेरे ड्रेसिंग टेबल का जो शीशा है ना, काफ़ी दोस्तों अब सभी के घर में बच्चे होते हैं, आपने देखा होगा बच्चे कोई भी चीज़ उस पर दाग वाग लगा देते हैं, स्प्रे भी कर देते हैं तेल वेल ऑयल के।
तो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है। तो इसी तरीके से मैंने जब अपने ड्रेसिंग टेबल का जब शीशा साफ़ किया ना, तो मुझे काफ़ी अच्छा उसका रिजल्ट मिला। तो दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, जैसे वॉश बेसिन का शीशा भी आप साफ़ कर सकते हैं, कार के शीशा भी साफ़ कर सकते हैं, तो क्लीन जल्दी नहीं होता है, धुंधलापन रहता है। तो इस ट्रिक को आप फॉलो ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। अब देखिए हम सभी के घर में ये जो नींबू होता है, अब आपने देखा होगा कि नींबू हम सभी के घर में होता ही होता है। जब दोस्तों हम ज़्यादा क्वांटिटी में नींबू लेके आते हैं तो आपने देखा होगा कि नींबू ये जो है ना कि जल्दी ख़राब होने लगता है। एक बार अगर छिलका कहीं से गल चुका तो नींबू हमारा ख़राब होने लगता है। तो नींबू हमारा ख़राब ना हो और नींबू लंबे समय तक के चले तो देखिए हल्का सा तेल को लगा लेना है अपने हाथों में, और लगाने के बाद अब क्या करना है मुझे, अब अपने ये जो तेल लगाया हुआ है इसको अच्छी तरीके से रब कर लेना है नींबू के ऊपर। अब चाहे आप इसको लंबे समय तक के चलाना है तो एयर कंटेनर में रख लेना है, या तो लंबे समय तक के नहीं चलाना है तो किसी पॉलीथीन में रख लीजिएगा। और देखिए ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब होता है और काफ़ी लंबे समय तक के चलता है। ये तेल लगाने से इसका जो नींबू का छिलका है ना, ये बिल्कुल भी इस पर पानी नहीं लगेगा। और पानी जब हम फ्रिज में रखते हैं तो आपने देखा होगा कि इस चीज़ पानी थोड़ा ठंडा होता है और ये जो छिलका है ना, जब लंबे समय तक हम नींबू रखते हैं, इसको इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ये थोड़ा दिक्कत हो ही जाता है, ख़राब होने लगता है। तो देखिए मैं इसको जल्दी ख़त्म करने वाली हूँ, तो फ़िलहाल मैं इसको पन्नी में रख रही हूँ। अगर आपको लंबे समय तक के रखना है दोस्तों तो एयर कंटेनर डिब्बे में आप इसको रख सकते हैं। बहुत ही कमाल की ट्रिप है। अब देखिए कुकर हम सभी के घर में होता है, लेकिन होता क्या है साथ ही साथ, अब आपने देखा होगा कि ये जो सीटी है, सीटी के पास हमारे काफ़ी गंदा रहता है और हम इसको साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों ये जो ख़राब मेडिसिन का ये जो रेफ़र होता है, जो मेडिसिन हम यूज़ कर लेते हैं उसी का रेफ़र रहता है। तो इसका जो कोना रहता है मेडिसिन का, आपने देखा होगा इसके ज़रिए से जो अंदर अंदर घुसा रहता है ना, इससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है और ये काफ़ी अच्छा साफ भी होता है इससे। तो मैं इसको थोड़ा प्लेट में रखती हूँ। और आपने देखा होगा ये जो कुकर का हैंडल रहता है ना, ज़्यादातर यहाँ से ये बिल्कुल भी नहीं साफ़ होता है। तो इस तरीके से जब हम इसको साफ़ करेंगे ना, तो आप देखेंगे कि जो मेडिसिन का जो रेफ़र होता है हम इसको ख़राब समझ के फेंक देते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इस ट्रिक को दोस्तों आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। ट्रिक पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और जहाँ जहाँ पीला है वहाँ भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा आपको एल्युमिनियम फॉइल ले लेना है इस तरीके से, अगर नहीं होता है तो एल्युमिनियम फॉइल के हेल्प से भी कर सकते हैं। अब देखिए सीटी का जो पार्ट था ढक्कन का वो मैंने साफ़ कर लिया है, काफ़ी इसमें परत जमा हुआ था। तो अब चलिए मैं ये जो आप कुकर देख पा रहे होंगे, कुकर हमारा अंदर से काफ़ी पीला है। और दोस्तों आप सभी को पता है कि जब हम कुकर में दाल वगैरह बनाते हैं तो कुकर धीरे धीरे हमारा पीला पड़ जाता है और जल्दी से साफ़ नहीं होता है। तो देखिए मैंने इसमें कोलगेट डाल लिया है थोड़ा सा कुकर में।
और कोलगेट डालने के बाद मैं बताऊंगी कि आगे मुझे क्या करना है। थोड़ा सा मैं इसके अंदर विनेगर डाल देती हूँ, पानी नहीं डालना है, विनेगर ही डालना है। और विनेगर के साथ ही मैं इसमें थोड़ी सी बेकिंग सोडा भी डालने वाली हूँ। तो चलिए मैं इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल देती हूँ। इससे जो क्या है ना कि अंदर जो पीला पीला रहता है ना, काफ़ी अच्छी तरीके से ये साफ भी हो जाएगा। और ये जो दवाई का रेफर है दोस्तों, मैं इसमें इस्तेमाल करने वाली हूँ। हार्ड वाला रेफर नहीं इस्तेमाल करना है, ये जो दवाई का सॉफ्ट वाला रेफर आता है वही वाला इस्तेमाल करना है। तो चलिए ये जो रेफर है, ये जो कुकर है ना, मैं इसको अच्छी तरीके से मैं इसको रफ कर लेती हूँ। जितना भी ये हमारा कुकर है अंदर से पीला है, ये अच्छी तरीके से ये साफ़ हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। अब आप देख पा रहे होंगे मैंने वीडियो थोड़ा सा फास्ट कर दिया है कि जितना भी ये पीलापन है अच्छी तरीके से हमारा कुकर क्लीन हो जाए, साफ़ हो जाए। तो मैं भी इसको काफ़ी साफ़ करती हूँ लेकिन ये होता नहीं है। तो दोस्तों ये छोटा सा ट्रिक है, इस ट्रिक को आप एक बार ज़रूर फॉलो करके देखिएगा। इसी तरीके से आप अपने घर के जितने भी पीले बर्तन हैं ना, इसको दवाई का जो मेडिसिन का रेफर होता है, मुलायम वाला जो होता है, हार्ड वाला नहीं करना है। तो चलिए अब मैं इसको रफ कर ली हूँ और थोड़ा सा पानी डाल के दिखाती हूँ। अब देखिए कितना काला काला छोड़ा हुआ है। अब देख पा रहे होंगे आप कि काफ़ी काला काला छोड़ा हुआ है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने घर के बर्तन जो काले हो रखे हैं, पीला पड़ रखे हैं, आप इसको बहुत ईजिली तरीके से साफ़ कर सकते हैं। तो चलिए ये जो पानी है मैं इसको गिरा देती हूँ। अब देखिए हमारा कुकर काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आज का ये छोटा छोटा टिप और ट्रिप अगर आप सभी को कुछ इसमें से पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। और आप लोग हमारे वीडियो को कौन से गांव कौन से शहर से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो मिलते हैं दोस्तों फिर इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।